समाजवादी महिला सभा की राष्ट्रीय अध्यक्ष जूही सिंह प्रदेश में लगातार जनसंवाद यात्रा कर रही हैं।
के दौरे पे निकली हैं, क्या मकसद है?
इस जनसंवाद यात्रा के माध्यम से प्रदेश की जनता को सरकार की जन विरोधी, महिला विरोधी नीतियों से अवगत कराया जा रहा है। सपा नेत्री का कहना है कि सरकार की योजनाएं जमीन पर नहीं पहुंच पा रही हैं। प्रदेश और केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि ये सरकार संवेदनहीन है। सपा नेत्री जूही सिंह का कहना है कि भाजपा सपा की लोकप्रियता से डर गई है। यही कारण है कि सपा के नेताओं के घर रेड पड़ रही है। इससे पहले भी सपा नेताओं पर लगातार मुकदमा लिखने और जेल भेजने का काम इस सरकार ने किया है। प्रदेश की जनता में आक्रोश है। बता दें कि प्रदेश की योगी सरकार को अत्याचारी सरकार बताते हुए काले झंडे दिखाने पर जेल भेजा जा रहा है और किसान आंदोलन करने वालों को कुचला जा रहा है। यह अत्याचारी सरकार है और यही इस सरकार की फितरत है। ये सरकार सिर्फ बात करती है, कानून व्यवस्था पर विश्वास नहीं रखती है। सपा नेत्री जूही सिंह का कहना है कि संवेदनहीन सरकार के चेहरे का नकाब हट रहा है। सरकार कानून व्यवस्था की बात करती है पर विश्वास नहीं।
ये सरकार केवल बात करती है, कानून व्यवस्था में विश्वास नहीं करती है। टेनी ने तो कहा था कि वो रिजाइन कर देंगे अगर उनके बेटे पे आरोप प्रूव हुआ और नई धाराएं लगाई गई तो टेनी का त्यागपत्र कहाँ है? ये सरकार का चेहरा है, सत्ता परक चेहरा है, इनको केवल सत्ता चाहिए। हाथरस में अपने गुनाह को छुपाने के लिए एक बेटी को इन्होंने जिंदा नहीं रहने दिया, मरने दिया और उसकी लाश को रात में जला दिया। प्रधानमंत्री बनारस में छह साल की बच्ची के साथ बलात्कार हुआ, उस गुनाह को छुपाने की कोशिश की। अयोध्या में एक बैंक में काम करती लड़की ने आत्महत्या कर ली क्योंकि कह रहा था प्रताड़, उसने सुसाइड नोट लिखा। मुख्यमंत्री और उनकी सारी सरकारी मशीनरी जब बेटियों के साथ, युवाओं के साथ, सबके साथ गुनाह हो जाता है, दुष्कर्म हो जाता है तो प्रकट हो जाते हैं और कोई सतही कार्रवाई करके कहते हैं कि हमने कानून व्यवस्था क्या राज कायम किया। तो ये झूठी सरकार है, इनको ना कानून व्यवस्था से कोई मतलब है, ना स्त्रियों से कोई मतलब है, की सुरक्षा से कोई मतलब है।
जिस तरह से कल प्रधानमंत्री ने कहा कि शाम होते ही कट्टे वाले लोग निकल पड़ते हैं और इस समय जब सरकार, प्रदेश की सरकार इन पर कार्रवाई कर रही, सबसे ज्यादा दर्द समाजवादी पार्टी को हो रहा है। किस तरह से देखती है इस तरह के बयान को?
प्रधानमंत्री को भी अब कोई सीरियसली नहीं लेता। जब प्रधानमंत्री पद का आदमी अपनी मर्यादा को भूलकर अपने Twitter हैंडल से दुष्प्रचार करता है और टेनी को बगल में अपने मंत्रिमंडल में रखता है। इसी तरह कुलदीप सिंह सेंगर पे हमने देखा, एक ऐसा व्यक्ति जो पचासों गाड़ियों के काफिले से एसएसपी ऑफिस लखनऊ पहुंच गया था, बहुत दबाव के बाद उनके ऊपर कोई भारतीय जनता पार्टी ने तो कार्रवाई की नहीं। हाथरस में हमने देखा प्रधानमंत्री उस पर भी, प्रधानमंत्री तो अपने खुद के प्रस्तावक की जब ऑक्सीजन की कमी से मौत हो गई, उनकी बेटी रो रही थी तब भी चुप।
वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.